Hello friends, welcome to my YouTube channel SKG SAMANYA GYAN। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको हिमाचल दर्पण के लेटेस्ट वीडियो जो है वो मिलते रहें। हम हिमाचल दर्पण बुक के पेज नंबर चार सौ चौवन पे हैं। आ, हमने हिमाचल प्रदेश के ज़िलों में लाहौल स्पीति जिला जो है वो पढ़ रहे हैं वर्तमान में, और हमने दो वीडियो बना लिए हैं उसके लाहौल स्पीति जिला का जो सब्जेक्टिव पार्ट है। अब इस वाले वीडियो में हमने लाहौल स्पीति जिले के जो है क्वेश्चन आंसर और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो है वो देखने हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, स्पीति का शाब्दिक अर्थ क्या है? मणियों की भूमि। ये हमने सब्जेक्टिव पार्ट में भी देखा था। लाहौल स्पीति जिले का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? केलोंग में है। आ, तो ये केलोंग है। स्पीति का मुख्यालय काजा में है और लाहौल का मुख्यालय केलोंग में है, लेकिन अगर पूरे जिले का मुख्यालय की बात करें तो केलोंग में है। उसके बाद है हिमाचल प्रदेश का सबसे ऊंचाई पर स्थित जिला मुख्यालय कौन सा है? केलोंग है, लाहौल स्पीति। यहाँ पे हाइट भी दी है नीचे तीन हजार एक सौ पैंसठ मीटर। लाहौल स्पीति का क्षेत्रफल कितना है? तेरह हजार आठ सौ पैंतीस वर्ग किलोमीटर। स्पीति का मुख्यालय काजा है, ये अभी हमने देखा, काजा है, वर्तमान में काजा है स्पीति का मुख्यालय। विद्युत प्राप्त करने वाला विश्व का उच्चतम गांव किब्बर किस जिले में स्थित है? तो सबसे ऊंचाई पे स्थित गांव जो है किब्बर, ये बयालीस सौ मीटर है इसकी ऊंचाई। फिर है विद्युत लाहौल स्पीति को हिमाचल प्रदेश में विलय से पहले अलग जिले का दर्जा कब प्राप्त हुआ? तो पंजाब में ही इसको उन्नीस सौ साठ में जिला बना दिया गया था। हिमाचल में फिर ये उन्नीस सौ छियासठ में जब शामिल हुआ तब पूर्ण जिले के रूप में शामिल हुआ था, ये चार जिलों के रूप में, उनमें से एक जिला था ये लाहौल स्पीति। लाहौल स्पीति, कुल्लू, कांगड़ा और शिमला, ये चार जिले जो हैं वो उन्नीस सौ छियासठ में जो है वो। कोकसर क्या है? चंद्रा घाटी का गांव है। ये वाला पॉइंट मेरे को नहीं लग रहा है। लाहौल स्पीति का सबसे ठंडा स्थान कोकसर बिल्कुल साथ ही है यहाँ पे। जैसे ही हम मनाली से यहाँ पे एंटर करते हैं तो यहाँ पे जो है वो कोकसर है। वैसे तो सबसे बड़ी पंचायत है, ये पूरा इलाका जो है उसी में ही आता है। तो ये वाला पॉइंट भी जो है वो है, पर है ग्राम पंचायत कोकसर जो है। एंट्री में सबसे पहली जो है कुल्लू से जब हम के जो है लाहौल के लिए जब जाते हैं केलोंग, तो रोहतांग पास के बाद सबसे पहला जो पंचायत पड़ती है वो कोकसर है। फिर उसके बाद है त्रिलोकीनाथ, उदयपुर, चंद्रताल, केलोंग, ये कहाँ पर स्थित है? तो त्रिलोकीनाथ, उदयपुर ये है, इसके अलावा केलोंग, चंद्रताल, ये चंद्रताल झील है। तो ये सारा जो है, और चंद्रताल मैंने बता दिया, ये जो वेटलैंड्स है उसमें काफ़ी फेमस है। ये तीन जो वेटलैंड्स हैं, रेणुका, चंद्रताल, पोंग। फिर है केलोंग की समुद्र तल से ऊंचाई, ये अभी हमने मैंने ऊपर भी बताया आपको, इकतीस पैंसठ मीटर सबसे ऊंचाई पर स्थित मुख्यालय है। गुरु घंटाल संप्रदाय का उदय कहाँ हुआ? लाहौल स्पीति में। किस सिख सेनापति ने स्पीति के बौद्ध मठों को जला दिया था? जोरावर सिंह ने। स्पीति घाटी का अंतिम गांव लोसर। इस, ये जो लोसर है ये है स्पीति घाटी का, ये स्पीति वैली है यहाँ से यहाँ तक, और इसका लास्ट गांव जो है वो लोसर है। इसके बाद जो गांव हैं ये सारे फिर जो आते हैं ये लाहौल में आते हैं। स्पीति घाटी का लास्ट गांव लोसर। खरदोंग गोम्पा केलोंग में है, यहाँ पे नाम नहीं दिया था मैं, काफी बार ये खरदोंग गोम्पा आया है, तो ये ये केलोंग में ही स्थित है। शानशूर पढ़ा हमने, गोंदला पढ़ा, शानशाह अभी आएगा। तो खार ये बिल्कुल प्रॉपर जो है लाहौल स्पीति में जो केलोंग है उसमें स्थित है खरदोंग गोम्पा, केलोंग जो मुख्यालय है वहां पर। अवलोकितेश्वर बोधिसत्व की संगमरमर की अष्टभुजी जो मूर्ति है वो कहाँ पर है? तो ये त्रिलोकीनाथ में है। ये त्रिलोकीनाथ यहाँ से ये जो रास्ता है, फिर आगे जो है ये किलाड़, जो पांगी का जो हेडक्वार्टर है, चंबा के पांगी का, उसका हेडक्वार्टर किलाड़ है, तो यहाँ से भी जाया जाता है उदयपुर से। उसके बाद है स्पीति के काजा में पहला स्कूल कब खोला गया? 1932 में, जबकि केलोंग लाहौल में केलोंग में पहला प्राइमरी स्कूल 1861 में खोला था श्रीमान और श्रीमती हाइड, जो ए डब्ल्यू एच हाइड हैं, तो उन्होंने खोला था, स्कूल भी खोला था। और साथ ही साथ 1857 में वहाँ पे जो है अठारह सौ जो सत्तावन है वहाँ पे उन्होंने आलू की खेती जो है वो शुरू करवाई थी। चिनाब के तट पे स्थित शांशा में किस लाहौली देवता का जन्म हुआ था? तो ये गेफांग, शांशा ये है, ये आपका शांशा। तो यहाँ पर किस लाहौली देवता का जो है वो जन्म हुआ था? लाहौल का राजा कहा जाता है गेफांग को, और गेफांग चोटी भी है, और इनका जो गेफांग जो है लाहौल का राजा है, इनका संबंध जमदग्नि ऋषि से भी है। तो शानशाह जो ये मैंने आपको बताया, ये चिनाब के किनारे जो बसा हुआ है बिल्कुल, क्योंकि टांडी के बाद जो नदी है वो चिनाब नदी के नाम से जानी जाती है, तो शानशाह में इनका जन्म हुआ। कई बार जन्म स्थान पूछ सकते हैं। फिर है पौड़ी उत्सव किस मंदिर में मनाते हैं? तो ये त्रिलोकीनाथ मंदिर में मनाया जाता है, वही जो जहाँ पे अवलोकितेश्वर बोधिसत्व की संगमरमर की मूर्ति है। ढांकर कहाँ के राजा की राजधानी थी? तो ये स्पीति के राजा की राजधानी थी। आ, मैंने आपको बताया कि पहले जो था वो ढांकर जो था वो मुख्यालय होता था स्पीति का, अब वर्तमान में तो काजा है। तो ये ढांकर जो है ये राजधानी होती थी स्पीति के राजा की। केलोंग लाहौल स्पीति का मुख्यालय कब बना? उन्नीस सौ इकतालीस में। हॉप्स की फसल किस जिले में होती है? तो लाहौल स्पीति जिले में होती है।
फिर ढांकर गोम्पा कहाँ पर स्थित है? ये हमने देख लिया, ढांकर गोम्पा स्पीति में स्थित है, बिल्कुल यहाँ पर, और ये मुख्यालय भी था पहले लाहौल का। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जो है लाहौल के किस वजीर को छठी लेबर कोर में जमादार के रूप में कमांड दी गई थी? वजीर अमीर चंद को। बाद में इन्हें जो है वो पुरस्कृत भी किया गया था, राय बहादुर जो है उसकी जो है उपाधि जो है इन्हें प्रदान की गई थी अमीर चंद को 1917 में। फिर ईसाई मिशनरी जिसको मोरावियन मिशन भी कहा जाता है, केलोंग में अपना मुख्यालय कब स्थापित किया था? अठारह सौ तिरपन में। फिर हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की बात करते हैं। किस वर्ष लाहौल के दो भागों, ब्रिटिश लाहौल और चंबा लाहौल को जोड़कर एक लाहौल बना दिया गया? यानी थिरोट से जो पश्चिमी हिस्सा था वो था चंबा में था, पांगी के साथ जुड़ा हुआ, तो चंबा लाहौल कहलाता था, और जो बाकी जो हिस्सा था लाहौल का वो ब्रिटिश लाहौल, तो दोनों को जोड़ के 1975 में एक लाहौल बनाया गया। किस वर्ष के आसपास लाहौल पर सिखों ने अधिकार कर लिया था? तो 1840-41 में जो है लाहौल पे सिखों ने अधिकार कर लिया था। सिखों ने कब लाहौल पे अधिकार कर लिया था और उस पर शासन करने लगे? तो ये दोनों ही क्वेश्चन जो है अलग अलग एग्जाम में आए हुए हैं, एक अलाइड में था, एक असिस्टेंट प्रोफेसर में। 1840-41 का टाइम है जब सिखों ने लाहौल पे अधिकार कर लिया था। चंद्रभागी घाटी जो है, जो तिब्बत मूल के परिवारों के पास जागीर थी, वो कुल्लू के अधीन कब आ गई? तो सत्रहवीं शताब्दी के आसपास जो है वो जो है वो कुल्लू के अधीन आ गई थी। लाहौल के शक्तिशाली देवता गेफांग, जिनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो ये शानशाह में हुआ था, अभी हमने पढ़ा भी, चिनाब के तट पे है शानशाह। दोबारा से दिखा देता हूँ आपको, ये शानशाह है चिनाब के तट पे। फिर स्पीति के किस राजा ने कुल्लू पे आक्रमण किया और उसे अपना करदाता बनाया? तो राजेंद्र सेन ने किया था। आ, ये हमने जो इतिहास पढ़ा उसमें देखा। कंग्यूर और तंग्यूर ये किस समुदाय या संप्रदाय के धर्म ग्रंथ है? तो ये लाहौल के हैं। स्पीति के बारे में यह कथन किसका है? यह स्थान मनुष्य के योग्य नहीं है, रहने योग्य नहीं है। तो ये रुडियार्ड किपलिंग, रुडियार्ड किपलिंग ने कहा था कि ये स्थान रहने योग्य नहीं है। स्पीति में सेन वंश का शासन का अवसान कैसे हुआ, मतलब कैसे समाप्ति हुई? तो तिब्बती लोगों ने लाहौल स्पीति पे आक्रमण कर दिया और इस अभियान में कुल्लू के राजा ने सहायता दी। तो इस तरह से स्पीति में जो है वो सेन वंश का जो है वो आ, आ, अंत हुआ। आठवीं शताब्दी में लाहौल स्पीति में किसने बौद्ध धर्म का प्रचार किया? तो ये बहुत बार एग्जाम में आया, वो बहुत इंपॉर्टेंट भी है, पद्म संभव ने किया था ये। लाहौल कब ब्रिटिशरों के नियंत्रण में आ गया था? तो लाहौल स्पीति पे जो है वो 1846 में ब्रिटिश सरकार का जो है वो कब्जा हो गया था। लगभग पूरे हिमाचल में जहाँ तो वो अधीन आ गया था ब्रिटिश सरकार के। ईसाई मिशनरियों को लाहौल में सफलता नहीं मिल सकी क्योंकि लाहौली बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं और जो धर्म उत्साहयुक्त होते हैं, तो ये है इसका मेन कारण। ये नायब तहसीलदार प्री 2011 में पूछा गया था। स्पीति का शाब्दिक अर्थ रत्न भूमि या मणियों की भूमि। केलोंग सुंदरी क्या है? तो ये एक पर्वत चोटी का नाम है, लेडी ऑफ केलोंग या लेडी केलोंग के नाम से भी जाना जाता है। स्पीति घाटी का अंतिम गांव लोसर, ये हमने देख लिया। लोसर जो है वो स्पीति घाटी का लास्ट गांव है। तो ये रिपीट हो रहे हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 456 पे फिर है, केलोंग में पहला प्राइमरी स्कूल कब खुला? 1861 में हाइड ने खोला था, ए डब्ल्यू एच हाइड ने और उनकी पत्नी ने। और अठारह सौ सत्तावन में इन दोनों ने जो है यहाँ पर आलू की खेती भी शुरू करवाई। लाहौल का मुख्यालय क्या है? केलोंग है। लिंग अनुपात 903 ओवरऑल 2011 के अनुसार। कितने परसेंट जनसंख्या यहाँ पे एसटी है? 73 परसेंट है। नोनो वजीर जो है वो किस रियासत से संबंध रखते हैं? तो लाहौल स्पीति से जो है नोनो वजीर जो है लाहौल स्पीति रियासत से जो है वो संबंध रखते हैं। और उन्होंने 1857 के विद्रोह के समय जो है अंग्रेजों की मदद की थी। खास तौर पे स्पीति के हैं ये नोनो वजीर ना, लाहौल स्पीति यहाँ पे जो ऑप्शन है उसमें लाहौल स्पीति है, पर वो स्पीति के जो है अगर स्पेसिफिक कहा जाए तो स्पीति के वजीर हैं। लाहौल स्पीति के किस वजीर को प्रथम विश्व युद्ध में अंग्रेजों ने राज बहादुर की उपाधि से अलंकृत किया? तो हमने पढ़ लिया, अमीर चंद 1917 में किया था इनको। 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में एससी की आबादी का प्रतिशत सबसे कम है? तो इन चार जिलों में पूछा था उन्होंने, तो लाहौल स्पीति था इसमें से, इन चार जिलों में से बिलासपुर, हमीरपुर, कुल्लू और लाहौल स्पीति। वैसे तो इनमें सबसे कम जो है वो लाहौल स्पीति में है। लाहौल स्पीति जो है अलग जिला कब बना? तो ये 1960 में बना है अलग जिला, और हिमाचल में 1966 में जो है ये इसका विलय हुआ। पंजाब में 1960 में इसको अलग जिला बना दिया गया। तो ये हमारे जो थे क्वेश्चन आंसर और ऑब्जेक्टिव पास पार्ट जो है वो हमने कंप्लीट किए लाहौल स्पीति जिले के। धन्यवाद।